नमस्कार, NAGPUR HULCHUL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
महामेट्रो ने zero mile freedom park metro station पर एक मिनी इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट विकसित करने का निर्णय लिया है। स्टेशन के समवर्ती स्तर पर इलेक्ट्रॉनिक सामान बेचने वाली बीस दुकानें होगी। इन दुकानों का निर्माण हो चुका है। महामेट्रो ने इन दुकानों को बोली लगाने वालों को नौ साल की अवधि के लिए लीज पर देने का टेंडर जारी किया है। बीस दुकानों में से सत्रह दुकानों का क्षेत्रफल एक सौ पच्चीस वर्ग फुट से एक सौ पचास वर्ग फुट तक है। शेष तीन बड़ी दुकानें हैं जिनका क्षेत्रफल छह सौ वर्ग फुट से नौ सौ वर्ग फुट के बीच है। निविदा महामेट्रो की वेबसाइट पर उपलब्ध है। बोली जमा करने की अंतिम तिथि सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है। बोली लगाने वाले द्वारा लाइसेंस शुल्क प्रति वर्ग मीटर प्रति माह के आधार पर बोली तय की जाएगी। महामेट्रो ने सिविल लाइंस के जीरो माइल के पास बीस मंजिला टॉवर के निर्माण के लिए टेंडर भी जारी किया है। इस बिल्डिंग के अंदर zero mile freedom park station है। टॉवर जमीन से ऊपर अठारह मंजिला होगा। इसके अलावा दो बेसमेंट फ्लोर होंगे। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई ने इमारत के लिए दो सौ पचानवे फीट की ऊंचाई को मंजूरी दे दी है। जे सी आई NAGPUR मेट्रो ने बंधन जे सी आई सप्ताह में अंतिम दिन सदैव निस्वार्थ भाव से सेवा कार्य में जुटे समाज सेवियों का सम्मान किया गया। इस कार्यक्रम में कमल पत्र पुरस्कार, दस टी ओ वाई पी पुरस्कार, तीन उत्कृष्ट शिक्षक पुरस्कार, तीन उत्कृष्ट नए व्यापारी, तीन सामाजिक सेवकों को सम्मानित किया गया। भव्य समारोह में बारह महीने के उत्कृष्ट एल ओ एम अधिकारियों को भी बहुत भव्य तरीके से सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम में जोन निदेशक जे सी आई विक जे सी अमित अग्रवाल, पिछले जोन अध्यक्ष जे सी आशीष जिचकर, जे सी स्वास्तिक जैन अतिथि के रूप में उपस्थित थे। संस्थापक अध्यक्ष नामांकित समन्वयक J F M G V Anand Sharma Bharti, सलाहकार H G F Usha Nandedkar, अध्यक्ष जे सी लोकेश नांदेड़कर, सचिव जे सी वैशाली वर्मा, जे सी आई सप्ताह समन्वयक जे सी निताली तगाड़े, जे सी आई सप्ताह के निदेशक जे सी स्वाति फले, जे सी आई सप्ताह संयुक्त सचिव जे सी लकिशा कुंदन, उपाध्यक्ष व्यापार जे सी बबीता पाटले, जूनियर जे सी अध्यक्ष जे सी मयूरी राहंगडाले ने साप्ताहिक कार्यक्रम को सफल बनाने में भूमिका अदा की। उन्नीस सितंबर को शुरू की गई कैरम प्रतियोगिता का शुभारंभ महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव शकूर नागानी, कांद्री ग्राम पंचायत उपसरपंच श्याम कुमार बबलू बर्वे, कामठी शहर के युवा उद्योगपति व एफ जे ग्रुप के चेयरमैन रिजवान शेख, महाराष्ट्र प्रदेश युवक कांग्रेस के महासचिव मोहम्मद इरशाद शेख, कामठी शहर के चर्चित उद्योगपति इस्मत नागानी के हाथों किया गया था। युवक कांग्रेस द्वारा आयोजित तीन दिवसीय स्वर्गीय राजीव गांधी मेमोरियल कैरम प्रतियोगिता में कामठी शहर के चौरानबे खिलाड़ियों ने एंट्री हेतु संपर्क किया, मगर राउंड लिस्ट सिस्टम में चौसठ या एक सौ अट्ठाईस प्लेयर बैठने की समस्या के चलते चौसठ खिलाड़ियों के आवेदन लिए गए। प्रतियोगिता के पहले दिन पहले चरण में पांच बच्चे तक चौसठ खिलाड़ियों ने अपने मैच खेले।
इनमें से बत्तीस खिलाड़ी हारने के बाद प्रतियोगिता से बाहर हुए और बत्तीस खिलाड़ियों के दूसरे चरण के मैच कराए गए, जिसमें से सोलह खिलाड़ी हारने के बाद प्रतियोगिता से बाहर निकाले गए। प्रतियोगिता के दूसरे दिन तीसरे चरण के मैच शाम चार बजे तक चले, जिसके पश्चात आठ खिलाड़ी क्वार्टर फाइनल में जगह बनाने में सफल हुए। युवक कांग्रेस द्वारा आयोजित इस प्रतियोगिता के दूसरे दिन ही क्वार्टर फाइनल मैच खेले गए, जिसमें से चार खिलाड़ी सेमीफाइनल मुकाबले में पहुंचे। अपने यात्रियों को गुणवत्तापूर्ण भोजन और उचित खानपान सेवाएं प्रदान करना मध्य रेल की एक अभिन्न जिम्मेदारी है। इसे ध्यान में रखते हुए स्वच्छता पखवाड़ा दो हज़ार इक्कीस का नौवां दिन स्वच्छ आहार स्वच्छ भोजन की थीम पर मनाया गया। गतिविधियों को ट्रेनों की पेंट्री कार और रेलवे स्टेशनों पर जलपान स्टॉलों, फूड प्लाजा में स्वच्छता और स्वच्छता बनाए रखने और भोजन की गुणवत्ता के लिए ई फूड जोड़ों के निरीक्षण के लिए निर्देशित किया गया। केरल स्पेशल ट्रेन और तमिलनाडु स्पेशल ट्रेन की पेंट्री कार का निरीक्षण किया और पेंट्री स्टाफ को रसोई में खाना बनाते समय स्वच्छता और सफाई बनाए रखने की सलाह दी। ग्रैंड ट्रंक सुपरफास्ट स्पेशल की पेंट्री कार की सफाई व रखरखाव के लिए निरीक्षण किया गया। स्वच्छता और परोसे जाने वाले भोजन की गुणवत्ता का पता लगाने के लिए विभिन्न खाद्य स्टॉलों का निरीक्षण किया गया। सभी रेलवे स्टेशनों पर जलपान और चाय की दुकानों की जांच की गई। ये स्वच्छता पखवाड़ा नागपुर मंडल पर तीस सितंबर तक जारी रहेगा। सभी गतिविधियों के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंडों और covid नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन करने पर विशेष ध्यान दिया गया। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया व पूर्व अध्यक्ष बी सी भरतिया ने प्रधानमंत्री के नाम नागपुर की जिलाधिकारी विमला आर को अमेज़न के विरोध में ज्ञापन दिया। अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया ने कहा कि देश के ई कॉमर्स व्यापार में बड़ी विदेशी कंपनियों द्वारा लगातार किए जा रहे देश के कानूनों का खुला उल्लंघन और गत तीन दिन में मीडिया में तेजी से फैल रही खबर कि अमेज़न ने भारत में अपने वकीलों के जरिए सरकार के अधिकारियों को रिश्वत दी है, एक बड़ा मुद्दा बनाते हुए Confederation of All India Traders CAT के आह्वान पर जिलाधिकारी को ज्ञापन देकर ई कॉमर्स बने नियमों को तुरंत लागू करने की मांग की गई तथा अधिकारियों को अमेज़न के वकीलों के जरिए दी गई कथित रिश्वत के मामले की सी बी आई द्वारा जांच किए जाने की मांग की गई। अमेज़न के वकीलों के जरिए देश के सरकारी अधिकारियों को रिश्वत दिए जाने वाले मुद्दे पर अमेज़न के वित्तीय दस्तावेज जो पिछले वर्षों में सरकारी विभागों को दिए गए हैं, उनकी फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए, जिससे जल्द से जल्द ये पता लग सके कि क्या अमेज़न द्वारा लोगों को रिश्वत दी गई थी या नहीं। स्वच्छता पखवाड़ा के तहत स्वच्छ जागरूकता थीम पर दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर मंडल के स्टेशन, डिपो, कार्यालय में स्वच्छता को अमल में लाए जा रहे तरीके एवं व्यवहार तथा उनमें सुधार पर वेबिनार के माध्यम से चर्चा की गई। इस चर्चा में सभी से स्वच्छता के प्रति जागरूक होने तथा दूसरों को भी जागरूक करने के लिए प्रेरित किया गया। एन जी टी मानदंडों और पर्यावरण अधिनियमों के अनुपालन से हमें स्वच्छता में कड़े मानकों की निगरानी और रखरखाव करने में भी मदद मिलने की बात कही गई। रेलवे द्वारा अलग अलग जगहों में साफ सफाई हेतु किए गए कार्यों का सचित्र वर्णन किया गया।
रेलवे के स्टेशन, डिपो, कार्यालय एवं कॉलोनियों में स्वच्छता संबंधित रेलवे द्वारा किए गए कार्य का संपूर्ण विवरण प्रस्तुत वेबिनार के द्वारा किया गया। इस ऑनलाइन वेबिनार में A K Suryavanshi, A R D A M, S Raha, C M S, Gunjan Wasnik, S R, D M E सहित करीब चालीस रेलवे अधिकारी कर्मचारियों ने भाग लेकर विस्तृत जानकारी का लाभ उठाया। शिवसेना भारतीय कामगार संगठना माथाड़ी और जनरल कामगार यूनियन के नागपुर ग्रामीण के उपजिला प्रमुख राजेश रंगारी के नेतृत्व में नागपुर जिलाधिकारी के जरिए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को नागपुर ग्रामीण, काटोल, नरखेड़, कलमेश्वर, सावनेर, पारशिवनी, देवलापार, रामटेक, उमरेठ, बुट्टीबोरी, हिंगना, वाड़ी, कन्हान कामठी, मौदा और भिवापुर में हो रही खान पान की चीजों में मिलावटखोरी के बारे में निवेदन दिया गया है। ये निवेदन निवासी उपजिलाधिकारी विजया बनकर को दिया गया। फूड और ड्रग्स विभाग में अब तक मुख्य आयुक्त और सहायक आयुक्त की जगह खाली पड़ी है, जिसकी वजह से इंस्पेक्टर का तथा कर्मचारी को कार्रवाई करने के आदेश देने वाला कोई नहीं है। जनता मिलावटी खाना खा रही है, जिनमें कामगार वर्ग के लोगों को तरह तरह की बीमारियां घेरकर उन्हें आर्थिक, शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दुकानदार खुलेआम खानपान की चीजों में मिलावट कर जनता की सेहत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। मिलावटखोरों का डर खत्म हो गया है। सरकार से निवेदन कर मांग की है कि जल्द से जल्द फूड और ड्रग्स विभाग में मुख्य आयुक्त और सहायक आयुक्त को नियुक्त कर मिलावटखोरों पर कार्रवाई कर आम जनता को बचाए। इस अवसर पर गजानन चकोले, यशवंत कावरे आदि शिवसैनिक उपस्थित थे। जनसंघ के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वर्गीय पंडित बच्छराज व्यास की जयंती शुक्रवार को पंडित बच्छराज व्यास चौक में सुबह मनाई गई। कार्यक्रम में प्रमुख रूप से गांधीबाग जोन सभापति श्रद्धा पाठक, राजेश रोकड़े, प्रमोद पेंडके, एडवोकेट नचिकेता व्यास, डॉक्टर महेश तिवारी, मनोज तिवारी, श्रीकांत आगलावे, संजय चिंचोले, मुकुंद बापट, अनिता काशीकर, विनोद आष्टीकर आदि उपस्थित थे। हाल ही में A I M I am Uttar Nagpur कार्याध्यक्ष इरशाद अहमद के नेतृत्व में संघर्ष नगर इलाके की समस्याओं को लेकर हल्ला बोल आंदोलन किया गया। प्रभाग तीन संघर्ष नगर इलाके में जब से बस्ती बसी है तब से ना सही रोड बना है। जब भी बारिश होती है बस्ती तालाब बन जाती है और यहाँ आना जाना दुश्वार हो जाता है। लोगों के घरों में पानी घुस जाता है, बस्ती वालों को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। नसीम अख्तर अंसारी ने बताया कि संघर्ष नगर बस्ती में सीवर लाइन चालीस साल पुरानी होने के कारण सीवर लाइन चोक हो जाती है और पानी को निकलने में एक से दो दिन का समय लग जाता है। महानगर पालिका का और नगर सेवकों का इस बस्ती की तरफ ध्यान ही नहीं जाता या काम करना नहीं चाहते हैं। इस अवसर पर नागपुर शहर अध्यक्ष जावेद अख्तर, वकार अंसारी, जहांगीर अंसारी, रियाज शेख, शारिक जमाल, रिजवान अहमद, मोहम्मद अशफाक, कलीम अंसारी, रिजवान अंसारी, जहांगीर अशरफ, वकील अहमद, समसुद्दीन भाई, मोहम्मद शरीफ, जकरिया भाई, असद भाई, अल्ताफ हुसैन अजहर खान, मौलाना इजहार, नईम भाई, फरहान भाई, जिशान भाई आदि कार्यकर्ता उपस्थित थे।
नगर के सिंधी कलाकारों की संस्था सिंधुड़ी यूथ विंग नागपुर के रजत जयंती वर्ष के अंतर्गत सिंधुड़ी अखबार की ओर से सितारा कला जा ये कार्यक्रम फेसबुक के सुहिना सिंधी पेज पर आज रात नौ बजे प्रस्तुत किया जाएगा। साधना सहकारी बैंक के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में व बैंक के संस्थापक चेयरमैन कर्मयोगी स्वर्गीय अर्जुन कुकरेजा की स्मृति में आयोजित होने वाले इस कार्यक्रम के बारे में प्रोग्राम डायरेक्टर तुलसी सेतिया ने बताया कि कार्यक्रम सिंधी रंगमंच व सिंधी संगीत में उल्लेखनीय योगदान देने वाले नागपुर के कलाकारों का समावेश रहेगा। सिंधुड़ी यूथ विंग के सह संयोजक लक्ष्मण थावानी व सचिव महेश चेलानी के अनुसार इस कार्यक्रम का चौदहवां एपिसोड रंगकर्मी व सिंधुड़ी यूथ विंग नागपुर के अध्यक्ष राकेश मोटवानी द्वारा कला व समाज में दिए गए योगदान पर आधारित होगा। साधना सहकारी बैंक नागपुर के सौजन्य से आयोजित इस कार्यक्रम में साधना सहकारी बैंक के चेयरमैन घनश्यामदास कुकरेजा, सुहिना सिंधी पूना के अध्यक्ष पीताम्बर पीटर ढलवानी, भारतीय सिंधु सभा सांस्कृतिक मंच के अध्यक्ष किशोर लालवानी, साधना सहकारी बैंक के उपाध्यक्ष एडवोकेट विनोद लालवानी, साधना सहकारी बैंक के संचालक किशन रमनानी, श्रीचंद चावला प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित रहकर इस शो में अपने अनुभव साझा करेंगे। जमीयत उलेमा जिला नागपुर की ओर से शुक्रवार को पुलिस जिम खाना में नागपुर शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार का शॉल व श्रीफल देकर सत्कार किया गया। जमीयत ने पुलिस आयुक्त से शहर के हालातों पर चर्चा की। इस अवसर पर हाफिज खलीलुल्लाह, हाफिज मसूद अहमद, अमुल हुसैन खान, पूर्व नगर सेवक सिराज अहमद, सचिव जावेद अख्तर, अतीक कुरैशी, जैद अंसारी आदि उपस्थित थे। हेल्पिंग हैंड एन जी ओ की ओर से जारी एक बयान में श्रावण बाल संजय गांधी निराधार योजना के लंबित मानदेय का तत्काल भुगतान और मानदेय में वृद्धि की मांग की गई है। श्रावण बाल संजय गांधी निराधार योजना के तहत सरकार बुजुर्गों, निराश्रितों, विधवाओं, अपंगों और लंबे समय से बीमार लोगों को मासिक मानदेय प्रदान करती है, जो महंगाई के इस दौर में बहुत कम है। इसके लिए सभी का मानदेय महंगाई के कारण पाँच हजार रुपये दिया जाए। मासिक मानदेय यथाशीघ्र खाते में जमा किया जाए, अन्यथा इन व्यक्तियों के लिए भूखे मरने की नौबत आ सकती है। हेल्पिंग हैंड एन जी ओ ने जिला कलेक्टर को दिए एक बयान में मांग की है कि इन मुद्दों पर विचार कर मामले का तत्काल समाधान किया जाए और सरकार मानवीय दृष्टिकोण से लंबित मानदेय का भुगतान करे। इस अवसर पर सामाजिक कार्यकर्ता भूषण प्रकाश राव दलाल, अथर्व नागपुरे, अभिजीत पाठक, राहुल ठाकुर, भूषण दहके, रीना जुनाघरे, प्रीति साव, भारती गायकवाड़ आदि उपस्थित थे। उक्त जानकारी राजेश सोनू ने दी। उमरेठ पवनी कऱ्हांडला अभयारण्य में एक अक्टूबर से पर्यटन शुरू किया जा रहा है। ये जानकारी मुख्य वन संरक्षक तथा क्षेत्र संचालक पेंच टाइगर प्रोजेक्ट रवि किरण गोवेकर ने दी है।
पेंच टाइगर प्रोजेक्ट के खुरसापार, चोर बाहुली, कोलीतमारा, सुरेवानी, खुबाला, पवनी पर्यटन गेट, बोर व्याघ्र प्रकल्प, टाइगर प्रोजेक्ट के बोर बांध पर्यटन गेट और उमरेड पवनी करांडला व गोठनगांव पर्यटन गेट एक से पंद्रह अक्टूबर तक ऑनलाइन पद्धति से गेट की वाहन क्षमता कम कर तत्कालिक स्वरूप में बारह की गई है। साथ ही अडेगांव पर्यटन गेट की ओर जाने वाला मुख्य रास्ता बारिश के कारण बंद होने से अडेगांव पर्यटन गेट आगामी आदेश तक बंद रहेगा। उमरेड पवनी करांडला अभयारण्य स्थित पवनी पर्यटन द्वार पंद्रह से इकतीस अक्टूबर तक ऑनलाइन पर्यटन के लिए उपलब्ध रहेगा। पर्यटकों के लिए सोलह अक्टूबर से ऑनलाइन सफारी बुकिंग की सुविधा उपलब्ध होगी। एक नवंबर से पवनी भंडारा टूरिस्ट गेट पर ऑनलाइन बुकिंग की सुविधा उपलब्ध होगी। टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स में ठहरने की सुविधा पर्यटकों के लिए एक अक्टूबर से ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन बुकिंग के लिए भी उपलब्ध होगी। पर्यटक दस अक्टूबर से वेबसाइट पर ऑनलाइन बुकिंग कर सकेंगे। पर्यटकों को कोविड नाइन्टीन के संबंध में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण राज्य सरकार के निर्देशों का पालन करना होगा। मनपा का हॉटमिक्स प्लांट विभाग नागपुर शहर की मुख्य सड़कों और आंतरिक सड़कों पर गड्ढों को भरने के लिए सभी जोन स्तर पर कार्रवाई कर रहा है। इस प्रक्रिया के तहत शुक्रवार को धरमपेठ, धंतोली, नेहरू नगर और गांधीबाग जोन में विभिन्न मार्गों पर गड्ढे भरे गए, जबकि समता नगर में सड़क बुरी तरह उखड़ जाने पर भी यहां केवल मुरुम डालकर सड़क सुधार के नाम पर लीपापोती की गई। धरमपेठ जोन के इंद्रायणी स्पेशलिटी हॉस्पिटल रोड पर बारह गड्ढों को भरने और पचासी वर्ग मीटर सड़क मरम्मत का कार्य किया गया। नेहरू नगर जोन में शीतला माता मंदिर से हसनबाग रोड पर निर्मल नगरी के सामने पंद्रह गड्ढों को भरा गया और एक सौ पचास वर्ग मीटर की मरम्मत की गई। इसलिए गांधीबाग क्षेत्र आंतरिक हज हाउस दवा मार्केट रोड पर गड्ढों की मरम्मत की गई। नागपुर शहर में गड्ढों का जोनल सर्वे एवं विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित गड्ढों की फोटो के अनुसार हॉटमिक्स विभाग द्वारा मरम्मत दैनिक कार्रवाई की जा रही है। इसके बावजूद आशीनगर जोन अंतर्गत समता नगर पहुंचकर मार्ग की ओर किसी का ध्यान नहीं है। समता नगर के आंबाटोली क्षेत्र से सुगत नगर की ओर पहुंची संकरी सड़क में ढेरों गड्ढे हैं, लेकिन प्रशासन का कोई ध्यान नहीं है। नागपुर देश के हृदय स्थल पर है। यहाँ परिवहन की सभी सुविधाओं और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की क्षमता को ध्यान में रखते हुए नागपुर को निर्यात हब के रूप में विकसित करने के लिए सभी आवश्यक प्रयास करेंगे। ये प्रतिपादन जिला कलेक्टर विमला आर ने उद्योग भवन में आयोजित एक दिवसीय एक्सपर्ट्स कॉन्क्लेव के उद्घाटन अवसर पर किया। इस अवसर पर मिहान के विकास आयुक्त doctor V Sarman, Vidarbha economic development council के अध्यक्ष शिवकुमार राव, विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के अध्यक्ष सुरेश राठी, उद्योग सहसंचालक ए पी धर्माधिकारी, मिहान के मुख्य व्यवस्थापक संतोष कुमार सिंह सहित उद्योग क्षेत्र के अनेक मान्यवर उपस्थित थे। कलेक्टर ने कहा कि नागपुर शहर परिवहन के लिए भौगोलिक रूप से सुविधाजनक है। यहाँ मिहान और अन्य क्षेत्रों का तेजी से विकास हो रहा है। बुनियादी ढांचे, परिवहन के साधनों और औद्योगिक विकास के लिए अनुकूल वातावरण के साथ निर्यात क्षम उत्पादक दुनिया भर में अपने माल का निर्यात कर सकते हैं। जीवन के सभी क्षेत्रों के पेशेवरों के पास बेहतरीन अवसर है, उन्हें निवेश करना चाहिए।
नागपुर शहर भी निर्यात में हिस्सा लेने को तैयार है। रेल परिवहन, सड़क परिवहन और हवाई परिवहन का उपयोग करके कृषि उत्पादों की आपूर्ति करना आसान होगा। पारडी पुलिस थाना अंतर्गत कापसी स्थित पंजाब नेशनल बैंक के ए टी एम मशीन को तोड़कर दो अज्ञात नकाबपोश आरोपियों ने उसमें से नकदी चुराने का असफल प्रयास किया। ए टी एम में लगे सी सी टी वी कैमरे में दो आरोपी कैद हुए, जिसके आधार पर ही पुलिस उनकी तलाश कर रही है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार रात करीब दो बजकर दस मिनट के दौरान दो नकाबपोश अज्ञात आरोपी पारडी परिसर के कापसी स्थित पंजाब नेशनल बैंक के ए टी एम में पहुंचे और लोहे के कटर से ए टी एम मशीन के सामने के ढक्कन को खोलकर उसमें रखे नकदी को चुराने का असफल प्रयास किया। कुछ देर तक प्रयास करने के बाद अचानक वहां पर ए टी एम मशीन से कैश निकालने के लिए एक व्यक्ति के आने की आहट आरोपियों को हुई, जिसके चलते आरोपी वहां से भाग खड़े हुए। हालांकि इस घटना के बाद एक अज्ञात ग्राहक ने ए टी एम से कैश भी निकाला और चला गया। सुबह जब ए टी एम मशीन में कैश डालने के लिए बैंक के कर्मचारी पहुंचे, तब उन्हें ए टी एम मशीन के सामने का दरवाजा टूटा हुआ नजर आया। इसकी जानकारी बैंक के मैनेजर को दी गई। पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। गणेशपेठ पुलिस स्टेशन के अंतर्गत विपरीत दिशा से आ रहे एक एक्टिवा के चालक ने उसे रोकने के ट्रैफिक पुलिसकर्मी के साथ मारपीट कर देख लेने की धमकी दी। इतना ही नहीं, चालान मशीन की तोड़फोड़ भी की। ट्रैफिक पुलिसकर्मी की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार यातायात पुलिसकर्मी Madhukar Shambharkar cotton market zone में ड्यूटी पर तैनात थे। इस दौरान अशोक चौक की ओर से महल निवासी वरुण विनोद घाटे एक्टिवा गाड़ी पर सवार होकर विपरीत दिशा से जा रहा था। यातायात नियमों का उल्लंघन करते देख ड्यूटी पर तैनात मधुकर शंभरकर ने उसे रोका। इस दौरान आरोपी वरुण ने ट्रैफिक पुलिसकर्मी के साथ मारपीट कर धक्का मुक्की की और गाली गलौज कर देख लेने की धमकी दी। इतना ही नहीं, ट्रैफिक पुलिसकर्मी के पास की एम स्वाइप नाम की इलेक्ट्रॉनिक चालान मशीन छीनकर नीचे पटक कर तोड़ दी। इस मामले में पुलिस ने आरोपी के खिलाफ भारतीय दंड विधान की धारा तीन सौ तिरपन, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छह, तीन सौ तेईस, चार सौ सत्ताईस के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया है और आगे की जांच कर रही है। नागपुर महानगर पालिका की पहल से और senior citizen council of Nagpur के सहयोग से वरिष्ठ नागरिक दिवस के अवसर पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। ये जानकारी महापौर दयाशंकर तिवारी ने दी। इस बारे में महापौर कक्ष में महापौर दयाशंकर तिवारी की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में विधायक गिरीश व्यास, सीनियर सिटीजन के काउंसिल के अध्यक्ष मनोहर खर्चे, उपाध्यक्ष वसंत पाटिल, सचिव सुरेश रेवतकर, सहसचिव वासुदेव वाकोड़ीकर, सभापति हरीश दिकोनवार, समन्वयक डॉक्टर संजय चिलकर, समाज विकास अधिकारी दिनकर उमरेडकर आदि उपस्थित थे। बैठक में वरिष्ठ नागरिक दिवस के अवसर पर आयोजित होने वाली विविध कार्यक्रमों के संदर्भ में चर्चा की गई। वरिष्ठ नागरिकों के लिए मनपा इस साल के बजट में कुछ योजनाएं लागू कर रही है। शहर के वरिष्ठ नागरिकों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए नागपुर महानगर पालिका प्रतिबद्ध है। वरिष्ठ नागरिकों को मनपा की योजनाओं का लाभ दिलाना हमारे कर्तव्यों में शामिल है, अतः ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इक्यात्तरवें जन्मदिन के अवसर पर और देश की स्वतंत्रता का पचहत्तरवां वर्षगांठ आज़ादी का अमृत महोत्सव के तौर पर मनाया गया। इस अवसर पर देश के लिए जिन क्रांतिकारियों ने सर्वोच्च बलिदान दिया, उनके योगदानों का स्मरण किया गया। आज़ादी के बाद एक लोकतंत्र के रूप में पचहत्तर साल की इस यात्रा में हमने अपने लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत किया है। आज हम एक मजबूत, सक्षम और संप्रभु राष्ट्र के रूप में आगे बढ़ रहे हैं। यही कारण है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाते समय देश के लोगों में उत्साह और आत्मविश्वास की भावना आसानी से देखी जा सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हम सामूहिक जनभागीदारी से एक नए और आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में प्रगति कर रहे हैं। इसके तहत भारतीय जनता युवा मोर्चा के सेवा एवं समर्पण अभियान के तहत शुक्रवार को अजनी चौक स्थित फौजी टैंक के सामने शहीद स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। उसके बाद आज़ादी के पहले और पचहत्तर साल बाद की हमारे लोकतंत्र की यात्रा और देशवासियों की उपलब्धियों को नुक्कड़ नाटक के जरिए नागरिकों के सामने दर्शाया गया। नागपुर महानगर पालिका के प्रथम महापौर एवं पूर्व मंत्री बैरिस्टर शेषराव वानखेड़े की एक सौ छठवीं जयंती के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े ने बैरिस्टर वानखेड़े की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर अपर आयुक्त राम जोशी, उपायुक्त निर्भय जैन, राजेश भगत, पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गजेंद्र महल्ले, जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी, सहायक जनसंपर्क अधिकारी प्रदीप खरडेनवीस, उप महापौर के निजी सहायक राजू भंडारकर आदि उपस्थित थे। नागपुर महानगर पालिका की स्थापना के बाद बीस जुलाई उन्नीस सौ बावन को पहले महापौर चुने जाने के बाद बैरिस्टर शेषराव वानखेड़े ने उन्नीस सौ चौवन और उन्नीस सौ पचपन में दो बार महापौर का पदभार संभाला था। उनके कार्यकाल में भूमिगत सीवर, कन्हान जलापूर्ति परियोजना, गरीब छात्रों के लिए निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा आदि योजनाएं प्रारंभ की गई, जिसका शहर के विकास पर दूरगामी प्रभाव पड़ा। उन्होंने कई योजनाओं का क्रियान्वयन किया। महाराष्ट्र के वित्त राज्य मंत्री, विधानसभा के उपाध्यक्ष, मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष, ऐसे कई पदों पर उन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किए।
तो नागपुर हलचल में आज के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।